अभी गर्मियाँ ख़त्म नहीं हुई हैं, चल रही हैं, तो रायता बहुत ही अच्छा है सेहत के लिए। तो आज हम बनाएंगे kheere ka raita.
You know just,
खीरे की तासीर ठंडी होती है तो गर्मियों में तो खीरा खाना ही चाहिए। तो चलो आज बनाते हैं फटाफट से kheere ka raita, वो भी बहुत ही टेस्टी। तो खीरे को पहले मैंने ग्रेट कर लिया है और उसको मैंने ले लिया है एक बोल में।
you know just what you do.
और अब इसको और ठंडा बनाने के लिए हम उसमें डालेंगे पुदीना, क्योंकि पुदीने की तासीर भी ठंडी होती है। तो पुदीने को एकदम बारीक चॉप कर लेना है और उसको भी खीरे में डाल देना है।
You do to me. Play my emotions like
और अब हम लेंगे दही। दही मैंने यहाँ पे अमूल का लिया है क्योंकि बहुत खट्टा नहीं होता है, मीडियम खट्टा होता है, तो वो मुझे बहुत पसंद है। तो आप घर का भी जमा ले सकते हो, लेकिन वो मुझे ज़्यादा पसंद है। रायते में थोड़ी सी मिठास हो तो रायते का टेस्ट बहुत बढ़ जाता है। तो हम यहाँ पे चीनी नहीं यूज़ करेंगे, हम यहाँ पे यूज़ करेंगे कंडेंस मिल्क। और यहाँ पे मैंने फ्रेश क्रीम भी यूज़ किया है क्योंकि इससे रायते की रिचनेस बढ़ जाएगी, रायते का टेस्ट उससे बहुत ही बढ़ जाएगा। और अब हम डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च और उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और लास्ट में थोड़ा सा नमक और उसको भी अच्छे से मिक्स कर लेना है।
a pair of puppet strings.
और ये हमारा रायता एकदम रेडी है, उसको एक बोल में सर्व कर देंगे।
Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
और ऊपर से गार्निशिंग के लिए मैं रखूँगी एक पुदीने का पत्ता। और ये हमारा रायता बिल्कुल रेडी है। तो रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
Please go easy on me, baby.
Okay bye.